हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा चैनल definitesuccess Pathshala पर। और मैं हूं अभिषेक अग्रवाल, आपका Chemistry एडुकेटर। हाजिर हूं क्लास 10th के लिए एक और दमदार, एक और अमेजिंग, एक और एक्साइटिंग Video लेकर, जिसमें ऑलरेडी हमने जो स्टार्ट कर दिया था Chapter नंबर 3 साइंस का, Chemistry का, Metals & Non-Metals, उसका अगला टॉपिक लेकर आए हैं, जिस टॉपिक का नाम है Metallurgy. ठीक है, Metallurgy जो टॉपिक है, पहले मैं इसके बारे में बात कर लूं आपसे कि ये टॉपिक आपके CBSE के सिलेबस से कट चुका है, मतलब ये आपके रैशनलाइज सिलेबस में जा चुका है। कोविड के बाद जो सिलेबस में रिडक्शन हुआ था उसमें Metals & Non-Metals में ये वाला पोर्शन हटा दिया गया है Metallurgy. लेकिन जैसा कि हर बार आपको बताया गया है भाई, definitesuccess Pathshala सिर्फ और सिर्फ Board स्पेसिफिक आपकी तैयारी नहीं कराता है। ठीक है, अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या आप अभी से जेई या नीट को अभी से टारगेट करना चाहते हो, अगर आप जे डबल ई या नीट के एस्पिरेंट्स हो, या आप किसी ओलंपियाड की तैयारी कर रहे हो, एनएसओ की तैयारी कर रहे हो, आईएसओ की तैयारी कर रहे हो, या किसी और अदर एग्जाम्स को प्रिपरेशन के मद्देनजर पढ़ना चाहते हो या नॉलेज लेवल पर पढ़ना चाहते हो, तो भी definitesuccess Pathshala पर आपको फुल फ्लेजेड कंटेंट मिलता है। ठीक है, तो भले वो CBSE Board ने टॉपिक्स कुछ हटा दिए होंगे, CBSE Board ने कुछ सिलेबस रिड्यूस कर दिया होगा, इसके बावजूद भी आपको definitesuccess Pathshala के इस चैनल पर पूरा कंटेंट, पूरे टॉपिक भरपूर तरीके से डिटेल्ड एक्सप्लेनेटरी वीडियोस आपको मिलते हैं। ठीक है, हाँ, अगर आप Board के लिए तैयारी कर रहे हो तो आप इस वाले Video को स्किप आउट भी कर सकते हो कि अगर आपने टारगेट कर रखा है नहीं यार मुझे तो सिर्फ क्लास 10 Board तक के लेवल का पढ़ना है, तो ये फिर Video आपके काम का नहीं है, क्योंकि ये 10th Board के सिलेबस में नहीं है। ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने जो चीजें पढ़ी हैं, जितने टॉपिक्स पढ़े वो सब Board लेवल पर भी काम के हैं, चाहे वो केमिकल प्रॉपर्टीज हो मेटल की, चाहे फिजिकल प्रॉपर्टीज हो, चाहे केमिकल प्रॉपर्टीज हो नॉन मेटल की, चाहे उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज हो, मेटल नॉन मेटल में डिफरेंस क्या है फिजिकल प्रॉपर्टी के आधार पे, वो सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट थे। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में चले जाओ, हर Video का लिंक वहां पर मौजूद है, उन वीडियोस को देखें आप स्टार्टिंग से मेटल एंड नॉन मेटल, और फिर देखेंगे Metallurgy वाला पार्ट। ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं भाई Metallurgy के बारे में। क्या है Metallurgy, पहले तो ये समझो। What do you understand by metallurgy, इस टर्म का क्या मतलब है और इसमें क्या पढ़ना है। दूसरी बात, ये टॉपिक थोड़ा सा बड़ा है इसलिए हमने ना इसको पार्ट वाइज स्प्लिट करा हुआ है, जिसमें Metallurgy का ये Video Part 1 है, जिसमें हम मेटल के अकरेंस की बात करेंगे कि मेटल अकर किस फॉर्म में करते हैं या किस नेचर में करते हैं, और Metallurgy का मतलब क्या होता है वो अपन इस Video में बात करेंगे। डन है बात? ठीक है, तो बात करते हैं Metallurgy के बारे में। पहले तो मैं बता दूं, Metallurgy जो है ये पूरी एक इंजीनियरिंग की ब्रांच है। काउंट ऑन में ये पूरी इंजीनियरिंग की ब्रांच है, मतलब जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग होती है, सिविल इंजीनियरिंग होती है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग होती है, वैसे ही मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग भी एक इंजीनियरिंग की ब्रांच है।
मतलब चार साल लगते हैं ग्रेजुएट में आपको Metallurgy को समझने में, जो सिर्फ अभी आपके पास एक टॉपिक के तौर पर है। ये पूरा चार साल लगते हैं इंजीनियरिंग स्टूडेंट को समझने में मेटलर्जिकल साइंस के बारे में या Metallurgy के बारे में। तो ये बहुत वास्ट, बहुत डिटेल स्टडी है। लेकिन अगर इसका सिर्फ मतलब समझे Metallurgy का, अगर सिर्फ Metallurgy की बात करें कि Metallurgy होती क्या है, तो it is the process of extraction of metal from the earth crust. Metallurgy is defined as the science और engineering which deals with the extraction of metal. Extraction मतलब मेटल को निकालने की प्रोसेस है। Extraction of metal from the earth's crust which involves various steps starting from mining to refining. मतलब इसमें बहुत सारी स्टेप्स का योगदान लगता है, जिसमें पहली स्टेप होती है माइनिंग, जमीन खोदना, और आखिरी स्टेप होती है रिफाइनिंग, आखिरी में आपको प्यूरिफाई करना पड़ता है। तो बहुत सारी स्टेप्स इस माइनिंग से रिफाइनिंग के बीच में आती है। वो सारी स्टेप्स को अगर आप एक क्यूमुलेटिवली एक प्रोसेस के तौर पे देखोगे तो उस प्रोसेस का नाम होता है Metallurgy. तो you can call it as a branch of science और a branch of engineering that deals with the extraction of metals which includes various steps right from mining to refining is known as metallurgy. तो उस प्रोसेस को नाम, उस प्रोसेस का नाम होता है Metallurgy. पूरी प्रोसेस का नाम है Metallurgy. कंसेप्ट क्लियर हो गया Metallurgy को लेकर? मतलब आप जमीन खोदकर मेटल को निकालने की जो प्रोसेस होती है जिसके थ्रू आप मेटल को एक्सट्रैक्ट आउट कर सकते हो। पहला सवाल ये आना चाहिए मन में, सर जमीन खोदकर मेटल निकाल रहे हैं, मतलब जमीन के अंदर मेटल थे। तो पहली बात तो जमीन के अंदर मेटल कैसे पहुंच गए? ये कोई राजा महाराजा थे कि उन्होंने सोना चांदी गाड़ कर रख दिया था और फिर अपन आज उसको खुदाई कर रहे हैं और अपन को सोना चांदी मिल रहा है। तो चलो सोना चांदी के लिए अगर ये बात सच भी मान लें तो फिर ये जिंक, कॉपर, आयरन, ये तो प्रेशियस मेटल इतने हैं नहीं, इतने महंगे मेटल है नहीं, तो ये भी तो जमीन के अंदर मिल रहा है, तो इसको किसने गाड़ा होगा? तो ये गाड़ने वाड़ने वाली थ्योरी गलत है, ठीक है। मेटल जमीन के अंदर क्यों गई ये मैं अभी बताता हूं, लेकिन जमीन के, जमीन को खोद के माइनिंग करके उस मेटल को निकालना और उसको यूज करने लायक बनाना, ये पूरी प्रोसेस जो होती है ये मेटलर्जिकल साइंस के अंदर आती है। This is called metallurgy. Clear हो गया? तो यहां डेफिनेशन देखेंगे सबसे पहले। Metallurgy is the process of extracting metals from their ores and refining them for use. And refining them for use. Final आप रिफाइन करोगे, उसको प्यूरिफाई करोगे, क्योंकि आपको जब यूज करना है मेटल तो आप प्योरेस्ट फॉर्म का मेटल यूज करोगे। तो लास्ट प्रोसेस जो होती है वो रिफाइनिंग होती है, और पहली प्रोसेस जो होती है वो माइनिंग होती है, मतलब आप जमीन को खोदते हो। It involves various steps. अब इनके बीच में बहुत सारी स्टेप्स आती हैं, such as concentration of ores. क्या होगा कंसंट्रेशन ऑफ ओर, चर्चा करेंगे। Reduction to free metal and purification of the metal.
This process is commonly studied in chemistry where students learn about different techniques like roasting, smelting and electrolysis used in metallurgy. इसके अंदर बहुत सारी टेक्निक्स का भी इस्तेमाल होता है, जैसे roasting, calcination, smelting, electrolytic refining. ये सारी टेक्निक्स के बारे में भी आपको पढ़ाई करने को मिलता है, जो एक Metallurgy का बहुत अभिन्न अंग होता है या फिर बहुत इंटीग्रेटेड पार्ट होता है Metallurgy की प्रोसेस का। ठीक है, तो Metallurgy कुल मिलाकर जमीन की खुदाई करो और उस जगह तक पहुंचो जहां आपको मेटल मिलेगा, वहां से मेटल को निकाल कर लाओ, एक्सट्रैक्ट करो और उसको रिफाइन करके, प्यूरिफाई करके यूज करने लायक बनाओ। इस दौरान जितनी भी स्टेप्स आप लोगे, जितनी भी स्टेप्स आप इन्वॉल्व करोगे, वो सब Metallurgy प्रोसेस के अंदर आएंगी और इस प्रोसेस को Metallurgy कहेंगे। अब मन में सवाल कि सर किसने वो मेटल को जमीन के अंदर गाड़ा? तो इसके पीछे एक थ्योरी है। थ्योरी यह है कि स्पेस में एक कई सालों पहले एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ था जिसको कहते हैं सुपरनोवा एक्सप्लोजन। कौन सा एक्सप्लोजन हुआ था भाई? Supernova explosion. Supernova explosion, ये स्पेस में एक एक्सप्लोजन हुआ था। इस एक्सप्लोजन के बाद जो इसमें से पार्टिकल्स निकले थे, इस एक्सप्लोजन में जो विस्फोट हुआ था, उस विस्फोट के बाद जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स निकले थे, ये माना जाता है कि वो पार्टिकल्स metals के थे, अलग-अलग metals के थे। आयरन के थे, जिंक के थे, कॉपर के थे, गोल्ड के थे, प्लैटिनम के थे, मर्क्यूरी के थे, सिल्वर के थे, बहुत सारे पार्टिकल्स थे। और वो सारे पार्टिकल्स अर्थ के ऊपर आकर गिर गए। ठीक है, जिंक एक रीजन में गिरा, कॉपर एक रीजन में गिरा, गोल्ड एक रीजन में गिरा, सिल्वर एक रीजन में गिरा, ऐसे पूरी धरती पर वो सारे पार्टिकल्स गिर गए। अब क्या हुआ, समय के साथ सैंड का, सॉइल का डिग्रेडेशन हुआ। बड़े-बड़े पहाड़ थे, बड़े-बड़े जो चट्टान थी वो सब क्या होने लगी, टूटने लगी, पत्थरों में कन्वर्ट होने लगे, पत्थर अपने आप को धूल में, डस्ट में कन्वर्ट करने लग गए, छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट करने लग गए। तो वो पार्टिकल्स बाय द टाइम नीचे नीचे दफन होते गए, वो पार्टिकल्स नीचे जाते जाते अपने आप को बरीड करते गए और आज वो पहुंच गए 50-60 फीट अंडर, जहां पर टेम्परेचर और प्रेशर बहुत ज्यादा है। तो वो उसको ये मानते हैं कि यार वो जमीन के अंदर जो पहुंच गए हैं, अब उन मेटल को हमें बाहर निकालना है। तो उन मेटल को बाहर निकालने के लिए ये प्रोसेस बनाई गई है, ये साइंस बनाई गई है, ये इंजीनियरिंग बनाई गई है, जिसको आप Metallurgy कहते हो। तो it's all because of supernova explosion. और उसमें जो पार्टिकल्स निकले वो हर एरिया में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गिरा है। जैसे आप कहते हैं ना भाई दुबई में गोल्ड बड़ा मिलता है, तो वहां पर क्या होता है, गोल्ड बहुत ज्यादा गिर गया। हमारे उधर आयरन बहुत ज्यादा गिर गया इंडिया में, तो हमारे यहां आयरन का अबेंडेंस बहुत ज्यादा है। तो इस तौर पर हर एक कंट्री का अपना एक रीजन है, हर एक कंट्री का अपना एक ऑक्यूपेंसी है जहां पर वो पर्टिकुलर मेटल अबेंडेंट में पाया जाता है, अबेंडेंस में पाया जाता है।
तो उसका रीजन भी यही होता है। कंसेप्ट क्लियर हो गया? तो this is because of supernova explosion. कोई पूछे तो आपको यही बोलना है कि सुपरनोवा एक्सप्लोजन में जो पार्टिकल्स निकले थे those were the metal particles, और मेटल पार्टिकल्स अर्थ के क्रस्ट पर डिस्ट्रीब्यूट हो गए थे। बाय द टाइम अर्थ के सरफेस पर बहुत सारी प्रोसेस चलती रही, जिसमें सॉइल का डिग्रेडेशन हुआ, रॉक का डिग्रेडेशन हुआ, और वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हुआ, जिसके कारण वो मेटेलिक पार्टिकल्स नीचे बरीड होते गए। और अब समय आ गया है उन मेटल पार्टिकल्स को निकालने का, जिसको हम मेटलर्जिकल प्रोसेस के थ्रू निकालते हैं। डन है बात, क्लियर हो गया Metallurgy के बारे में। अब सवाल उठता है कि जब हमने जमीन खोदी, जब हमने माइनिंग करी, जेसीबी के भाई जेसीबी ले आए, उठा उठाकर बुलडोजर ले आए, और अपन ने क्या करा, जमीन को खोदना स्टार्ट किया, जिसको बोलते हैं माइनिंग, जो सबसे पहली प्रोसेस होती है माइनिंग। उस माइनिंग के बाद हमने क्या करा, हम उस जगह तक पहुंचे जहां हमें मेटल मिलेगा। 50, 60, 70, 80 फीट, 100 फीट की गहराई पर हमें मेटल मिलेगा। ठीक है, एक पूरी प्रोसेस को पहले समझने की कोशिश करो Metallurgy की। मैं पूरी मेटलर्जिकल प्रोसेस एक फ्लो डायग्राम में तुम्हें समझा देता हूं। मेटलर्जिकल प्रोसेस पूरी एक फ्लो डायग्राम में समझा देता हूं। तो सबसे पहले तुमने क्या करा यहां पर, सबसे पहले तुमने माइनिंग किया, मतलब सबसे पहले तुमने क्या करा, तुमने सबसे पहले यहां पर जमीन को खोदा, दिस इज कॉल्ड माइनिंग। सबसे पहले तुमने क्या करा, जमीन को खोदा, दिस इज कॉल्ड माइनिंग। जमीन को खोदा, वहां तक पहुंचे जहां पर आपको मेटल मिलने के चांसेस है। मेटल जहां मिलने के चांसेस है वो 50, 60, 70, 80 फीट, 100 फीट तक की गहराई होगी। वहां पर पहुंचकर आपको मेटल जो होगा वो आपको मिनरल फॉर्म में मिलेगा। अभी क्या होता है मिनरल, ये अभी इस पार्ट का ही डिस्कशन है, मतलब इसी Video में आपको मिनरल के बारे में भी बताऊंगा। अभी फिलहाल मानकर चले मिनरल वो चीज है जहां से आपको मेटल मिल सकता है, चर्चा करेंगे अभी मिनरल की भी। फाइनली आपको मिनरल्स मिल गए मेटल के, ठीक है, जिसमें metals जो होगा वो पाया जाएगा। उसके बाद उस मिनरल में से आप ओर को आइडेंटिफाई करोगे, मतलब आप उस मिनरल में से ओर को सिलेक्ट करोगे कि आपके पास वहां पर ओर आ जाएगा, जो ऐसा मिनरल होगा जिसमें से आप मेटल सबसे आसानी से और सबसे फायदेमंद तरीके से निकाल सकते हो। ठीक है, अभी डिफरेंस मैं बताऊंगा मिनरल और ओर का। ठीक है, ओर एक प्रकार का मिनरल ही है, ठीक है, और मिनरल क्या है वो भी डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो फाइनली आपके पास एक ओर होगा जिसमें से आप मेटल को प्रॉफिटेबली निकाल सकते हो। अगली प्रोसेस में आप क्या करोगे, उस ओर को सफाई करोगे, मतलब उस ओर को प्यूरिफाई करोगे, जिसको आप कहते हो कंसंट्रेशन ऑफ ओर। ये मैं अभी सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूं आपको पूरी मेटलर्जिकल प्रोसेस का। इसको आप बोलते हो कंसंट्रेशन ऑफ ओर, मतलब अभी आप क्या करोगे, जो ओर आपको मिला है आप उस ओर की सफाई करोगे, आप उस ओर की गंदगी को दूर करोगे। क्योंकि क्या होगा, देखो इतने सालों से सुपरनोवा एक्सप्लोजन के बाद से वो जमीन के अंदर दफन है भाई, और जमीन पर बहुत सारी प्रोसेस चली, अर्थ की क्रस्ट पे बहुत सारी प्रोसेस चली, जिसके कारण जाहिर तौर पर वो जो मेटल जिसके साथ पाया जा रहा है, जो कंपाउंड पाया जा रहा है, जिसको मिनरल बोल रहे हो या ओर बोल रहे हो, उसके अंदर बहुत सारी गंदगी होगी, उसके अंदर बहुत सारी इंप्योरिटीज होगी। तो जरूरत है उस इंप्योरिटी को हटाने की, तो उसको प्यूरिफाई करने की। तो आपको उस प्रोसेस को नाम देना है कंसंट्रेशन ऑफ ओर। इसके दो नाम और हैं, enrichment of ore and dressing of ore. तो कई बुक में एनरिचमेंट ऑफ ओर भी दिया हो या ड्रेसिंग ऑफ ओर भी दिया हो, तो बात एक ही है, ओर को प्यूरिफाई करना है, ये बात है। अब आपके पास आ गया ओर साफ सुथरा, मतलब अब आपके पास एक ओर आ गया जो बहुत साफ सुथरा ओर है। उस ओर को आपको कन्वर्ट करना है मेटल ऑक्साइड में। उस ओर को convert the concentrated ore, concentrated मतलब साफ सुथरा ore, into metal oxide. Converted, sorry, convert the concentrated ore, concentrated ore, concentrated ore into metal oxide. तो आप इस ओर को कन्वर्ट करोगे मेटल ऑक्साइड में, मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट करोगे। आप पूछो मेटल ऑक्साइड में ही क्यों कन्वर्ट करना है? अब और तो आपके किसी भी केमिकल फॉर्मूले में हो सकता है मेटल, जैसे मेटल सल्फेट हो सकता है, जैसे मान लो जिंक है तो जिंक सल्फेट ZnSO4 में भी पाया जा सकता है, जिंक कार्बोनेट भी पाया जा सकता है ZnCO3, लेकिन वो कोई भी फॉर्म में पाया जाए, जिंक क्लोराइड भी हो सकता है। उस ओर को आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा मेटल ऑक्साइड में, मतलब आपको जिंक ऑक्साइड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ऐसा क्यों करोगे आप? क्योंकि अल्टीमेटली जब मेटल ऑक्साइड आ जाता है तो बड़ा आसान होता है उसमें से मेटल को निकालना, क्योंकि हमें ऑक्सीजन को हटाना है फिर अगले प्रोसेस में, और ऑक्सीजन को हटाने की प्रोसेस क्या होती है? रिडक्शन। तो अगली प्रोसेस में इसके बाद आपको रिडक्शन ऑफ मेटल ऑक्साइड करना है टू ऑब्टेन फ्री मेटल, ठीक है। तो ये आप मेटल ऑक्साइड में इसको कन्वर्ट करोगे। अच्छा, अब ये मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट कैसे होगा? इसके लिए दो टेक्निक्स लगेंगी, दो में से कोई एक लगेगी, लेकिन दो टेक्निक्स के दम पर ये कन्वर्ट हो सकता है। पहली technique is called as roasting. पहली टेक्निक जो होती है वो कहती है रोस्टिंग, और जो दूसरी टेक्निक होती है उसको कहते हैं कैल्सिनेशन। तो जो पहली टेक्निक होती है वो होती है रोस्टिंग और दूसरी होती है कैल्सिनेशन। क्या डिफरेंस है दोनों में, ये जब अपन टॉपिक स्टार्ट करेंगे तब अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे। रोस्टिंग और कैल्सिनेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि तुमको इसका डिफरेंस पूछा जाता है कि actually what is the difference between roasting and calcination. तो वो रोस्टिंग और कैल्सिनेशन का डिफरेंस तुम्हें करना है, ठीक है। इसके आगे, इसके आगे अब आपके पास कंसंट्रेटेड ओर तो आ गया। अब इसके आगे आपको क्या करना है, उस कंसंट्रेटेड ओर को मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के बाद आखिरी बार मेटल ऑक्साइड में से ऑक्सीजन को रिमूव कराना है। तो उस प्रोसेस का नाम है रिडक्शन, जिसकी अपन ने बात करी। तो अब होगा reduction of metal oxide, metal oxide to free metals. तो this is reduction of metal oxides to free metals. तो अल्टीमेटली अब आपको क्या करना है, मेटल ऑक्साइड का रिडक्शन करना है और मेटल ऑक्साइड का रिडक्शन करके आपको उसको फ्री मेटल में कन्वर्ट करना है, क्योंकि अब आपके पास मेटल ऑक्साइड था यहां तक, रोस्टिंग और कैल्सिनेशन करने के बाद, कोई एक टेक्निक लगाने के बाद अब आपको ऑक्सीजन को हटाना है और removal of oxygen is called reduction. तो आप मेटल ऑक्साइड का रिडक्शन करोगे ताकि आपको फ्री मेटल मिल जाए, और जैसे ही फ्री मेटल मिलेगा तो आखिरी और अंतिम प्रोसेस क्या होगी इसकी, refining to obtain crude metal, refining of metal to obtain pure metal. क्योंकि अब आपको एक और डाउट है कि अभी भी हो सकता है कुछ मेटल में इंप्योरिटी हो, अभी भी जो मेटल फ्री मेटल यहां मिल रहा है उसमें भी डर है कि भाई यहां पर कुछ इंप्योरिटी हो सकती है। तो आखिरी बार आपको क्या करना है, उस मेटल को आखिरी बार आपको क्या करना है, उस मेटल को रिफाइन करना है, मतलब आखिरी बार आपको उस मेटल को प्यूरिफाई करना है। तो उस प्रोसेस को आप रिफाइनिंग कहोगे और ये लास्ट मेथड है। तो देखो पहली मेथड कौन सी थी, माइनिंग, और आखिरी मेथड कौन सी थी, रिफाइनिंग। इसके बीच में बहुत सारी स्टेप्स आपने यूज करी थी, ये पूरी प्रोसेस जो हो गई ये Metallurgy की प्रोसेस हो गई। This is called metallurgy. ये मैंने आपको एक ओवरव्यू बता दिया, ये मैंने आपको एक फ्लो डायग्राम बना दिया, ये आपको मैंने पूरी तरीके से चीजें बता दी। क्लियर हो गया? तो Metallurgy में ये सारे पार्ट्स है। अब हम पहले पार्ट में क्या डिस्कशन करने वाले हैं, हम मिनरल और मिनरल ओर्स के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। Metallurgy की डेफिनेशन भी हमने डिस्कस कर ली, अब हम मिनरल और मिनरल ओर्स में क्या डिफरेंस होता है ये आज के इस Video में डिस्कस करेंगे। अगले Video में हम कंसंट्रेशन ऑफ ओर की बात करेंगे, उसके अगले पार्ट में हम मेटल ऑक्साइड में कैसे कन्वर्ट होगा और उसकी बात करेंगे, उसके अगले Video में हम लोग रिडक्शन की बात करेंगे और लास्ट Video में हम लोग रिफाइनिंग की बात करेंगे। तो Metallurgy के सारे पार्ट्स तुमको संपट पड़ गए होंगे कि किस पार्ट में हम किस चीज का जिक्र करने वाले हैं। क्लियर है? तो भैया इसी को कहते हैं डिटेल्ड एक्सप्लेनेटरी वीडियोस, जहां पर आपको पूरा ज्ञान मिलता है। फॉर्मेलिटी के लिए वीडियोस नहीं बनाते कि यार ठीक है इतना बच्चों को बता देंगे इतना काफी और हो गया, ठीक है ना, लपेटने वाला काम नहीं है, पूरा डिटेल में Video देने का काम है। डन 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 बात। तो पहले क्या करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे इस पूरे फ्लो डायग्राम का, उसके बाद अपन समझेंगे मिनरल और मिनरल ओर में क्या डिफरेंस होता है, उस चीज को डिटेल में बात। क्लियर हो गया ये वाला पार्ट? अब अपन डिस्कशन करते हैं भाई मिनरल और ओर की कहानी। अब तुम सबसे पहले समझो, जब मेटल धरती के अंदर पाया गया, अर्थ क्रस्ट में चला गया, तो वो किस रूप में मिला? उसके रूप होते हैं दो, दो में से कोई एक रूप में ही मिलेगा, लेकिन दो रूप हो सकते हैं उसके। पहला, या तो वो मेटल फ्री स्टेट में पाया जाएगा, जिसको अपन बोलते हैं नेटिव स्टेट। पहला या तो अकरेंस ऑफ मेटल की अगर हम बात करें तो जो मेटल का अकरेंस है वो फ्री स्टेट में पाया जाएगा, जिसको हम नेटिव स्टेट भी कहते हैं। This is occurrence of metal, ठीक है। अर्थ की क्रस्ट में मिलेगा, ये अर्थ है उसकी क्रस्ट में आप देखोगे तो आपको मेटल मिलेगा, लेकिन वो किस रूप में मिलेगा? दो रूप में मिल सकता है। पहला रूप होता है या तो वो फ्री स्टेट में मिलेगा, ठीक है, इसी फ्री स्टेट को हम लोग नेटिव स्टेट भी कहते हैं, इसी फ्री स्टेट को हम लोग नेटिव स्टेट भी बोलते हैं। तो फ्री स्टेट में मिलेगा जिसको अपन नेटिव स्टेट बोलते हैं। फ्री स्टेट मतलब वो किसी के साथ कंबाइन नहीं हुआ। अब तुम सोचोगे किसी के साथ कंबाइन क्यों नहीं हुआ और फॉर दैट मैटर होता भी क्यों? भाई मेटल के पास रिएक्टिविटी होती है। हमने पढ़ा है कि मेटल की एक रिएक्टिविटी सीरीज है जो ऊपर मेटल रखे गए हैं, याद है करीना ने कार मांगी, Alto Zen Ferrari, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, ठीक है, ये रिएक्टिव Metals हैं। तो ये मौका देखते ही रिएक्ट कर जाते हैं, और जब ये रिएक्ट कर गए तो ये कोई ना कोई कंपाउंड के फॉर्म में एग्जिस्ट करा करेंगे, किसी ना किसी कंपाउंड के रूप में एग्जिस्ट करेंगे। तो ये अकेले नहीं पाए जाएंगे, ये फ्री स्टेट में नहीं पाए जाएंगे, ये पाए जाएंगे कंबाइंड स्टेट में। कौन सी स्टेट में? कंबाइंड स्टेट में। तो सेकंड स्टेट जो होगी वो होगी कंबाइंड स्टेट, ये पाए जाएंगे कंबाइंड स्टेट में, यानी कि किसी के साथ या तो वो कार्बोनेट्स बना लेंगे, मेटल कार्बोनेट्स, जैसे जिंक है ZnCO3 के रूप में एग्जिस्ट करता है, जैसे, अ, सोडियम है वो NaCl बनकर एग्जिस्ट करता है, जैसे कैल्शियम है वो कैल्शियम कार्बोनेट बनकर एग्जिस्ट करता है, जैसे, अ, लेड है तो लेड सल्फेट PbSO4 बनकर एग्जिस्ट करता है। तो कुछ Metals जो बहुत रिएक्टिव होते हैं वो कंबाइंड स्टेट में ही मिलते हैं, वो किसी ना किसी के साथ रिएक्ट करके कंबाइंड हो जाते हैं और धरती पर पाए जाते, धरती के अंदर क्रस्ट पे पाए जाते हैं। और ऐसा क्यों? क्योंकि धरती के अंदर वो इतने सालों से दफन है जहां टेम्परेचर और प्रेशर बहुत ज्यादा है, और जब इतना ज्यादा टेम्परेचर और प्रेशर होगा तो जाहिर तौर पर उनकी रिएक्शन होना भी लाजमी है, तो वो रिएक्ट करके कहीं ना कहीं अपने आप को रिएक्ट करके कंबाइंड फॉर्म में ले आएंगे। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसे Metals भी होते हैं जो कभी किसी से रिएक्ट नहीं करते, जिनको हम नोबल Metals या इनर्ट Metals मानते हैं। जैसे इसमें गोल्ड हो गया, जैसे इसमें प्लैटिनम हो गया, जैसे इसमें कुछ एक्सटेंट तक सिल्वर भी हो गया, क्योंकि इनकी रिएक्टिविटी बहुत कम है, रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे नीचे है। बोले आ जाओ दिलाऊं गोल्ड और प्लैटिनम, याद है वो जिंगल करीना ने कार मांगी वाला, उसमें क्या है लास्ट में, आ जाओ एजी सिल्वर दिलाऊं गोल्ड एयू और प्लैटिनम पीटी। इनकी रिएक्टिविटी बहुत कम है, तो ये इतने सालों के बाद भी जमीन की सतह के नीचे जहां टेम्परेचर और प्रेशर बहुत ज्यादा है, उसके ज्यादा होने के बावजूद भी रिएक्ट नहीं करते, उसके बावजूद भी कभी किसी से कंबाइन नहीं होते। तो उन मेटल को कहूंगा कि वो किस स्टेट में पाए जाएंगे, फ्री स्टेट में पाए जाएंगे। उन मेटल को मैं कहूंगा वो नेटिव स्टेट में पाए जाएंगे। और अगर फ्री स्टेट में मिल गए ना तो कोई खर्चा ही नहीं है भाई, सीधा मेटल उठाओ, थोड़ा रिफाइनिंग करो, प्यूरिफाई करो और यूज करने लग जाओ, क्योंकि वो मेटल तो प्योर फॉर्म में पहले से ही है, बस उसमें जो गंदगी लगी हुई है उसको साफ कर लो, रिफाइनिंग कर लो और आप उसको यूज करने लग जाओ। तो इसमें आपको ज्यादा मेहनत नहीं करनी, Metallurgy की बहुत सारी स्टेप्स इसमें बच जाएंगी अगर वो फ्री स्टेट में मिल रहा है तो। मेहनत कहां लगेगी? मेहनत लगेगी जब वो कंबाइंड स्टेट में मिलेगा, किसी के साथ रिएक्ट करके मिलेगा, तो फिर आपको उसको क्या करना है, आपको उसको मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है। फिर क्या करना है, मेटल ऑक्साइड में आपको रिडक्शन करना है, बहुत सारी प्रोसेसेस फिर करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये आपने जज कर लिया कि यार फ्री स्टेट में ज्यादा फायदा है, कंबाइंड स्टेट में ज्यादा फायदा है। बट हर मेटल की अपनी एक स्टेट होती है एग्जिस्टेंस की, अकरेंस की। वो अकरेंस की स्टेट ये है। For example, the major source of metals whether in the free state और in the combined state is the earth crust. Earth crust में मेजर ऑफ द metals पाए जाते हैं। Some metals like sodium, potassium बहुत रिएक्टिव metals हैं, विच फॉर्म सॉल्युबल सॉल्ट्स। ये किस रूप में मिलते हैं? Soluble salt, sodium chloride, potassium chloride, ये सब सॉल्युबल सॉल्ट्स होते हैं जिसमें मिलते हैं, are also found to occur in sea water in the form of their soluble salts. तो इनका सबसे बड़ा सोर्स क्या होगा? समुद्र का पानी। तो NaCl, KCl जो होते हैं वो नमक जो पाए जाते हैं, सॉल्युबल नमक जो होते हैं वो समुद्र के पानी में मिलते हैं, तो हम उनको समुद्र के पानी से एक्सट्रैक्ट करते हैं। बट एल्यूमिनियम जो दुनिया का मोस्ट अबेंडेंट मेटल है and the third most abundant element है, मेटल में सबसे अबेंडेंट यही है एल्यूमिनियम, और एलिमेंट में ये तीसरा सबसे abundant in the earth crust, तो वो मिलता है आपको बहुत इंपॉर्टेंट ओर जिसको अपन कहते हैं bauxite ore, which is Al2O3, Al2O3.XH2O, इस रूप में मिलता है Al2O3.2H2O, सॉरी, तो Al2O3.2H2O ये एल्यूमिनियम का ओर होता है। एल्यूमिनियम क्योंकि ऑक्साइड के फॉर्म में ही मिलता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड डॉट डाइहाइड्रेट, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड डाइहाइड्रेट आपका बॉक्साइट ओर माना जाता है और इस रूप में आपको वो एल्यूमिनियम मिलता है। एग्जाम्पल दे रहे हैं अभी, अभी सारे ओर्स और मिनरल्स की और बात करेंगे। एस्टेटीन जो सबसे रेयरेस्ट, रेयरेस्ट एलिमेंट है वो अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है, ठीक है ना, बहुत ही रेयरेस्ट है, लेकिन, लेकिन ऑक्सीजन जो सबसे ज्यादा abundant element in the earth crust, oxygen जो है वो सबसे ज्यादा अबेंडेंट है, तो वो एटमॉस्फेरिक एयर में सबसे ज्यादा पाया जाता है, ठीक है। ऑल्दो ये metals नहीं है बट एक अबेंडेंस की बात बता रहे हैं एलिमेंट्स को लेकर। Hydrogen is the most abundant element in the universe followed by helium. दुनिया का सबसे ज्यादा अबेंडेंस एलिमेंट जो है वो हाइड्रोजन है और उसके बाद है हीलियम। तो हाइड्रोजन और हीलियम की अबेंडेंस पूरी दुनिया में, यूनिवर्स में सबसे ज्यादा है। एटमॉस्फेयर की अगर बात करें तो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन जो है वो 78% है, ऑक्सीजन जो है वो 20.95% है, आर्गन जो है 0.93% है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% है एंड अदर गैसेस जो होती है वो सिर्फ 0.01% कंट्रीब्यूट करती हैं। तो अगर आप एटमॉस्फेयर में देखोगे तो नाइट्रोजन की मात्रा सबसे ज्यादा है, तो नाइट्रोजन जो है वो एयर के अंदर सबसे ज्यादा अबेंडेंस में प्रेजेंट है। ऑल्दो ये metals नहीं है लेकिन वो एलिमेंट के अबेंडेंस को बता रहे हैं, अबेंडेंस को समझा रहे हैं, ठीक है। तो आप देखो कि जो एयर होती है उसमें बहुत सारे Non-Metals होते हैं, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ठीक है। लेकिन अगर आप सी वाटर में देखोगे या आप अर्थ की क्रस्ट में देखोगे तो वहां पर आपको metals मिलेंगे, जिसमें रिएक्टिव metals कंबाइंड स्टेट में मिलेंगे और जो, अ, अनरिएक्टिव metals होते हैं या जिनकी रिएक्टिविटी बहुत लो होती है वो आपको किस स्टेट में मिलेंगे, वो आपको फ्री स्टेट यानी कि नेटिव स्टेट में मिलेंगे। क्लियर हो गई ये वाली बात, ठीक है। जल्दी से इन दो पार्ट का स्क्रीनशॉट ले लो यहां पर, क्योंकि हमने अकरेंस की बात करी है। फिर मैं आपको मिनरल और मिनरल ओर का जो एक्चुअल डिफरेंस होता है उस डिफरेंस को समझाने का प्रयास करता हूं कि मिनरल और मिनरल ओर में एक्चुअली डिफरेंस क्या होता है, उस डिफरेंस को समझाने का प्रयास करता हूं। ये भी देख लो आप, occurrence of the metal in nature, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। अब आते हैं हम लोग मेन चीज जिसको हम बोलते हैं मिनरल और ओर, क्या डिफरेंस है इसमें। देखो आपने जमीन खोदी, माइनिंग किया, जेसीबी बुलडोजर बुलाए, आपने 50-60 फीट की गहराई तक गए जहां पर आपको मेटल के मिलने के चांसेस हैं। थोड़ी देर के लिए मान लो जिस मेटल की तलाश हम कर रहे हैं वो रिएक्टिव मेटल है। सपोज एग्जांपल ले लो जिंक का, चलो जिंक का एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक ठाक रिएक्टिविटी है उसकी, और उसको निकालने के लिए हम जमीन खोदकर 50-60 फीट की गहराई तक गए हैं। अब चूंकि जिंक रिएक्टिव मेटल है तो जाहिर तौर पर वो आपको किसी ना किसी के साथ कंबाइंड फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। तो मैंने जब जमीन खोदी, जब मैं वहां तक पहुंचा तो मुझे जिंक जो हुआ वो तीन रूपों में कंबाइंड फॉर्म में मिला, कंबाइंड फॉर्म में मिला लेकिन तीन फॉर्म में मिला। ध्यान से सुनना, जिंक मुझे तीन रूपों में कंबाइंड फॉर्म में मिला। कौन कौन से तीन रूप हैं? एक है जिंक कार्बोनेट, एक है जिंक सल्फेट और एक है जिंक सल्फाइड। ये जस्ट मैं एग्जांपल दे रहा हूं तुम्हें समझाने के लिए मिनरल और मिनरल ओर का क्या डिफरेंस होता है। तो मैंने जिंक को निकालने के लिए कोशिश करा, मैंने जिंक को एक्सट्रैक्ट आउट करने का ट्राई किया और मैंने जमीन खोदी तो मैं उस लेवल पर पहुंचा जहां जिंक मुझे मिल सकता था, क्योंकि ये कम रिएक्टिव मेटल है तो ये कंबाइंड फॉर्म में मिलेगा। लेकिन जब ये कंबाइंड फॉर्म में मिला तो मेरे को इसको तीन सोर्सेस मिले, एक जिंक कार्बोनेट, एक जिंक सल्फेट, एक जिंक सल्फाइड। नाम भी लिख देता हूं मैं यहां पर ताकि कंफ्यूजन ना हो। This is zinc carbonate, this is zinc carbonate, this is zinc sulphate, zinc sulphate and this is zinc sulphide, this is zinc sulphide. ये तीन आपको मेनली जिंक के कंबाइंड कंपाउंड्स मिले या कंपाउंड्स मिले जिनमें से आप जिंक को निकाल सकते हो। इन तीनों में से आप जिंक को निकाल सकते हो। तो ये तीनों आपके क्या हो गए, ध्यान से सुनना, ये तीनों क्योंकि आपको जिंक में, जिंक आप इन तीनों से निकाल सकते हो तो ये तीनों आपके हो गए मिनरल्स। ये तीनों आपके कौन हो गए? ये तीनों आपके हो गए मिनरल्स। तो all these three are considered as minerals of zinc. चाहे वो जिंक कार्बोनेट हो, चाहे वो जिंक सल्फेट हो, चाहे वो जिंक सल्फाइड हो, तीनों मिनरल्स होते हैं। अब ऑल्दो मैंने केमिकल नाम लिखे, लेकिन और के अपने नाम होते हैं, मतलब मिनरल्स के अपने नाम भी होते हैं, ठीक है। वो नाम क्या होते हैं वो अपन लास्ट में डिस्कस करेंगे। लेकिन ये तीनों से क्योंकि आप जिंक निकाल सकते हो तो ये तीनों आपके मिनरल्स हो गए। तो मिनरल क्या हो गया? वो कंपाउंड या वो मेटल की कंबाइंड स्टेट जिसमें मेटल आपका पाया जाता है या जिससे आप मेटल निकाल सकते हो, आप उसको मिनरल कहोगे, ठीक है। तो वो कंपाउंड या वो रॉक या वो सॉल्ट जिसमें से मेटल, जिसमें मेटल पाया जाए या जिसमें से मेटल निकाला जा सके, आप उसको मिनरल कहोगे। तो what is mineral? The elements और compounds which occur naturally in the earth's crust through which metal can be extracted, ऐसा भी लिख लो, through which metal can be extracted is known as mineral. मतलब इसमें से सब में से मेटल निकाला जा सकता है, तो ये क्या हो गया, इज नोन एज मिनरल। ये देखो सबके मिनरल्स आपको यहां पर दे दिए गए कुछ, ठीक है, इमेजेस लगाई गई है यहां पर आपको मिनरल्स की कि ये मिनरल्स होते हैं। लेकिन अब ध्यान से सुनना, इन तीनों में कोई ऐसा एक ही मिनरल होगा जिससे मेटल को निकालने में आपको सबसे ज्यादा आसानी और सबसे ज्यादा फायदा होगा। आप समझ रहे हो? निकाल तो आप इन तीनों में से सकते हो, ये तीनों ही मिनरल है क्योंकि इन तीनों में आपको मेटल मिल जाएगा, तो तीनों मिनरल हो गए क्योंकि इन तीनों में आपको मेटल एग्जिस्ट कर रहा है। लेकिन इन तीनों में से कोई एक ही मिनरल ऐसा होगा जिसमें, जिससे मेटल निकालने में आपको सबसे ज्यादा फायदा होगा, सबसे ज्यादा प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट की बात कहां से आ गई अब तुम समझो। देखो भाई सिंपल सी बात है, तुम अगर मेटल को जमीन खोदकर निकाल रहे हो, तुम Metallurgy प्रोसेस करके निकाल रहे हो, तो जाहिर तौर पर तुम दो चार दस ग्राम मेटल नहीं निकालोगे, एक दो किलो मेटल नहीं निकालोगे, तुम मेटल बल्क में निकालोगे। और मेटल बल्क में क्यों निकाल रहे हो? मतलब तुम मेटल का कमर्शियल यूज करोगे, डोमेस्टिक यूज तो नहीं करोगे। डोमेस्टिक यूज में तुम्हें कोई मेटल कितना चाहिए, एक किलो, दो किलो, दस किलो, पचास किलो, वो तो दुकान से जाके खरीद लोगे। जैसे आयरन चाहिए तो कबाड़ी की दुकान से जाकर खरीद लोगे। लेकिन अगर तुम आयरन को निकालने के लिए या पाने के लिए जमीन खोदकर इतना बड़ा खर्चा कर रहे हो, Metallurgy की प्रोसेस कर रहे हो, तो तुमको मेटल जो आयरन है वो बहुत अबेंडेंस में चाहिए, और इतने अबेंडेंस में चाहिए मतलब तुम उस आयरन का कमर्शियल यूज करोगे, खुद के लिए यूज नहीं करोगे, तुम कमर्शियल यूज को बेचने बेचने के लिए यूज करोगे। तो कमर्शियली तुम क्या देखोगे, प्रॉफिट देखोगे। तो वो मिनरल जिसमें से तुम मेटल को बड़ी कन्वीनियंटली और प्रॉफिटेबली एक्सट्रैक्ट आउट कर सकते हो, उस मिनरल को तुम ओर कह दोगे। फॉर एग्जाम्पल यहां पर मैंने तीन मिनरल तुम्हें दिए हैं, मानकर चलो इसमें से जिंक निकालने का दस रुपए प्रति केजी खर्चा आता है, दस रुपए प्रति केजी खर्चा आता है। इससे निकालने के लिए तुम्हें पंद्रह रुपए पर केजी का खर्चा करना पड़ता है। मतलब इससे जिंक अगर निकालोगे तो एक किलो जिंक निकालने के लिए पंद्रह रुपए का खर्चा है। मैं एग्जांपल दे रहा हूं, ये कोई डेटा के बेसिस पर मैं अमाउंट नहीं लेकर आया हूं, मैं मन से अमाउंट दे रहा हूं। तो इसमें दस रुपए का खर्चा आता है एक केजी जिंक निकालने का, इसमें से पंद्रह रुपए का खर्चा आता है एक केजी जिंक निकालने का, और इसमें से आठ रुपए का खर्चा आता है एक केजी जिंक निकालने का। तो सबसे कम खर्चा किसमें आ रहा है? सबसे कम खर्चा आ रहा है भैया जिंक सल्फाइड में। सबसे कम खर्चा आ रहा है किसमें? जिंक सल्फाइड में। तो जिंक सल्फाइड जो हो गया वो आपका हो गया और, बाकी सब गए भाड़ में। ये जिंक, ये दोनों गए भाड़ में, ये दोनों किसी काम के नहीं है। ये जो जिंक सल्फाइड है ये मेरा हो गया और, क्योंकि इसमें खर्चा सबसे कम है, मतलब इसमें से जिंक निकालने में मुझे सबसे ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि मैं जिंक को कमर्शियली यूज करने वाला हूं और कमर्शियल यूज करूंगा तो मेरा जहां खर्चा कम आए निकालने का, वो कॉस्ट सबसे अच्छी होगी, मतलब वो मेथड सबसे अच्छी होगी। तो इसको मैं बोल दूंगा और, तो दिस बिकम्स माय ओर।
तो और बेसिकली कुछ नहीं है, और एक प्रकार का मिनरल ही है, ये तीनों मिनरल थे, तो और एक प्रकार का मिनरल ही है, बट ऐसा मिनरल है जिसमें से मेटल मैं सबसे आसानी से और सबसे फायदेमंद तरीके से निकाल सकता हूं। तो what is an ore? A mineral from which metal can be extracted profitably and conveniently is known as ore. A mineral from which metal can be extracted profitably and conveniently is known as ore. इसलिए यह कहावत भी कही जाती है कि सारे ओर मिनरल होते हैं, ओर एक प्रकार का मिनरल ही है, लेकिन सारे मिनरल और नहीं हो सकते। जिंक सल्फाइड सिर्फ ओर है, ये दोनों मिनरल और नहीं है, क्योंकि इनमें दोनों में फायदा नहीं है निकालने में। तो इसलिए all ores are minerals but all minerals are not ores. संपट पड़ गई कहानी, क्लियर हो गया। तो मिनरल और ओर के बीच में डिफरेंस समझ में आना चाहिए, और ये डिफरेंस पूछते हैं, एक मार्क का क्वेश्चन आता है what is mineral what is ore और what is the difference between mineral and ore. तो आपको यही लिखना है, जिसमें मेटल पाया जा सके वो कंबाइंड स्टेट के कंपाउंड्स को आप मिनरल कहोगे, and that mineral from which metal can be extracted profitably and conveniently आप उसको ओर कहोगे। So we can say all ores are minerals but all minerals are not ores. जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर अपन आगे जिक्र करेंगे इसका। तो all ores are minerals but all minerals are not ores. Concept clear हो गया यहां पर, यही चीज यहां पर लिखी हुई है। देखो, the minerals from which metals can be extracted economically, economically मतलब आप फायदेमंद तरीके से, इकोनॉमिक्स के आधार पे, and conveniently are called as ores. Hence all ores are minerals but all minerals are not ores. ये बड़ी यूनिवर्सल लाइन है, इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब भी पूछते हैं वो। कई बार एक क्वेश्चन आया था ऐसे, मैंने लोकल पेपर में देखा था किसी स्कूल में, give a short note on the statement all minerals are ores but और ores are minerals but all minerals are not ores. इस पे इस पे एक शॉर्ट नोट लिखो। तो आपको यही समझाना है मिनरल और ओर में क्या डिफरेंस होता है और क्यों ऐसा कहा जाता है। Most of the metal exist as oxides. हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट है कि ज्यादातर जो मेटल होंगे वो ऑक्साइड्स के फॉर्म में एग्जिस्ट करेंगे, जैसे एल्यूमिनियम Al2O3 बताया था मैंने, bauxite O dot X H two O, iron Fe जो होता है वो Fe2O3 हेमेटाइट ओर के रूप में एग्जिस्ट करता है। जिंक भी आपका ZnO के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, जिंक ऑक्साइड, ठीक है। तो ऐसे जो metals होते हैं, ज्यादातर metals जो होते हैं वो अपने ऑक्साइड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। This is because oxygen is very reactive element and is abundantly found on the earth. और ऐसा क्यों है? व्हाई दिस इज बिकॉज, क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो सबसे ज्यादा पाया जाता है और बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है, तो वो बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है और इसलिए वो अबेंडेंस में पाया जाता है, ठीक है। तो अबेंडेंस में वो पाया जाता है, इसलिए वो बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है, इसलिए वो ज्यादातर metals के साथ कंबाइंड स्टेट में मिलता है और इसलिए ज्यादातर metals ऑक्साइड के रूप में मिलते हैं। जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे क्योंकि अब हम क्या करेंगे, इसके बाद कुछ ओर्स की बात करेंगे, कुछ ओर्स की डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। कुछ ओर्स के बारे में हम लोग यहां पर बात करेंगे, ठीक है। तो यहां पर देखेंगे आ गए आपके कुछ ओर्स, ठीक है। ओर्स की जो कैटेगरी हमने बनाई है, ये हमने ओर्स की बात करी है, ठीक है, मिनरल्स की बात नहीं करी है। इसके अलावा मिनरल्स बहुत होते हैं, बट दीज आर ओर्स, ठीक है। ओर्स को हमने कैटेगरी बनाई है उनके नेचर के आधार पर। जैसे कुछ ऑक्साइड के फॉर्म में होंगे तो ऑक्साइड ओर्स, कुछ सल्फेट के फॉर्म्स में होंगे तो सल्फेट ओर्स, कुछ कार्बोनेट के फॉर्म में होंगे तो कार्बोनेट ओर्स, कुछ सल्फाइड के फॉर्म में होंगे तो सल्फाइड ओर्स, कुछ हेलोजन के साथ मिलेंगे, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन के साथ, तो वो हेलाइड ओर्स, ठीक है। ये टेबल जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर तुम किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करोगे तो इस टेबल से सवाल पक्का है, 200% है, कंफर्म है कि वो आएगा, पक्का इसमें से तुमको सवाल आएगा, 110% तुमसे सवाल पूछा जाएगा। तो इस टेबल को थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले हम लोग ऑक्साइड ओर की बात कर रहे हैं। अच्छा, इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट है वो भी मैं बता दूंगा, लिस्ट लंबी है लेकिन इंपॉर्टेंट कुछ ही चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आती है, वो मैं ज्यादा डिटेल में बताऊंगा। एल्यूमिनियम का ओर इज बॉक्साइट, ये मैंने बता दिया, A L two O three dot two H two O, ये इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। एल्यूमिनियम का और बॉक्साइट, यहां पर मैं लिख भी देता हूं जो इंपॉर्टेंट है। तो एल्यूमिनियम का ओर बॉक्साइट ओर होता है, ठीक है, और इसका फॉर्मूला है A L two O three dot two H two O. अब इसको एल्यूमिनियम ऑक्साइड डाइहाइड्रेट मत बोलना, इसको बॉक्साइट बोलते हैं। ओर का नाम होता है, उनको केमिकल फॉर्मूले से नहीं पहचाना जाता, उनको उनके नाम से पहचाना जाता है, तो बॉक्साइट ओर इसका नाम है। Then we have copper, copper का क्यूप्राइट होता है सी यू टू ओ। हालांकि कॉपर का क्यूप्राइट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यस कॉपर का ऑक्साइड और जो होता है वो सी यू टू होता है, उसको क्यूप्राइट कहते हैं। आयरन का मैग्नेटाइट होता है, मैग्नेटाइट F E two O four, तो दिस इज मैग्नेटाइट जो आयरन का ओर होता है F E two O four. अब आते हैं हम सल्फाइड ओर्स में, इसमें एल्यूमिनियम इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है मैं वो वहां लिखता जा रहा हूं। सल्फाइड ओर्स मतलब सल्फर के साथ, मतलब आपके पास मेटल होगा और मेटल के साथ होगा सल्फर, तो मेटल और सल्फर का ओर होगा, ठीक है। पहला है कॉपर, इसको अपन बोलते हैं कॉपर पायराइट्स, ये इंपॉर्टेंट है। C U F E two S two, ये ऑक्सीजन नहीं आएगा सल्फर आएगा, तो F E two S two, तो बेसिकली एफ ई एस हो जाएगा बल्कि ये, ठीक है, C U two, C U F E two S, ठीक है, ये आपका सल्फाइड ओर हो गया कॉपर पायराइट। सेकंड जो है कॉपर ग्लैंस, ये इंपॉर्टेंट है सी यू टू एस, ये मैं लिख भी देता हूं। कॉपर का सेकंड जो ओर है कॉपर, इसको हम बोलते हैं copper glance, copper glance, and this copper glance is basically C U two S, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसका फॉर्मूला हो गया कॉपर ग्लैंस सी यू टू एस। अब इसमें सवाल कैसे आएगा, कॉपर के सल्फाइड ओर का नाम और फॉर्मूला लिखो, तो आपको पता होना चाहिए कॉपर का सल्फाइड सी यू टू एस होता है, उसका नाम कॉपर ग्लैंस होता है। इस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। आगे देखो, zinc is zinc blende Z N S, lead is galena P B S, दोनों इंपॉर्टेंट है तो मैं दोनों लिख देता हूं। जिंक का कौन सा हो गया, जिंक ग्लैंस, Zinc, sorry zinc blende, ZnS, formula is ZnS। और लेड का हो गया galena, lead is galena, G A L E N A, galena, जिसको हम कहेंगे PBS, PBS गैलेना, ठीक है। मर्क्यूरी सिनाबार, ये भी इंपॉर्टेंट है, मर्क्यूरी का, ये तीनों इंपॉर्टेंट है भाई। सिनाबार HGS, मर्क्यूरी सल्फाइड के फॉर्म में, मर्क्यूरी सल्फाइड के फॉर्म में मिलता है सिनाबार, सिनाबार, ठीक है, which is HGS, HGS mercuric sulphide, HGS which is mercuric sulphide, तो HGS के फॉर्म में मिलता है, ठीक है। अब आते हैं कार्बोनेट्स और हेलाइड्स के फॉर्म में। पहले कार्बोनेट्स की बात कर लेते हैं, यहां तक कार्बोनेट्स की बात है। कैल्शियम और जिंक दोनों कार्बोनेट्स बनते हैं, कैल्शियम बनता है कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 और जिंक बनता है zinc carbonate ZnCO3। Calcium carbonate का नाम है लाइमस्टोन और जिंक कार्बोनेट का नाम है कैलामाइन। दोनों इंपॉर्टेंट है, मेरे को दोनों लिखने पड़ेंगे यहां पर। तो यहां पर देखेंगे जिंक, सॉरी कैल्शियम पहले, calcium calamine, sorry limestone, my mistake, calcium का जो और है वो लाइमस्टोन कहलाता है, which is calcium carbonate CaCO3, हाँ, और जिंक का जो है वो कैलामाइन कहलाता है CALAMINE, इंपॉर्टेंट वाले लिख रहा हूं, which is ZnCO3, ठीक है। तो this is ZnCO3, तो ये इंपॉर्टेंट है। हेलाइड ओर्स में sodium rock salt NaCl, magnesium carnallite के फॉर्म में मिलता है KCl MgCl2.6H2O, दोनों इंपॉर्टेंट है। हेलाइड मतलब हेलोजन के साथ, तो सोडियम आपका हेलोजन के साथ मिलेगा भाई, जिसको आप बोलते हो रॉक सॉल्ट, तो this is rock salt NaCl। और मैग्नीशियम, मैग्नीशियम आपका कार्नलाइट के फॉर्म में मिलता है, C A R N A double L I T, this is carnallite, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। KCl डबल सॉल्ट होता है ये, KCl MgCl2.6H2 double salt है, तो इसमें KCl भी आएगा, डॉट MgCl2 भी आएगा और हाइड्रेटेड हेक्साहाइड्रेट आएगा डॉट सिक्स एच टू ओ, तो ये आपका हो गया कार्नलाइट, ठीक है। इसके अलावा कैल्शियम आपको मिलता है फ्लोरस्पार में, इंपॉर्टेंट नहीं है हालांकि, CF2 इसका फॉर्मूला है। सिल्वर आपको मिलता है हॉर्न सिल्वर में AgCl, सिल्वर जरूर लिख लो, तो मैं चेंज कर देता हूं, सिल्वर जरूर लिख लो। तो सिल्वर का अगला फॉर्म कौन सा है, हॉर्न सिल्वर, हैलाइड फॉर्म है ये, हॉर्न सिल्वर। और हॉर्न सिल्वर किसमें मिलेगा, AGS में, सिल्वर सल्फाइड।
Sorry silver chloride, AgCl, my mistake, silver chloride, halide form से चल रहे हैं ना, तो horn silver is AgCl, silver chloride, तो this is silver chloride AgCl। Calcium, अब आपके आगे सल्फेट ओर्स, सल्फेट ओर्स मतलब SO4 वाले, SO4 सल्फेट के रूप में किसमें मिलेगा? तो सल्फेट के फॉर्म में आपको सबसे पहले कैल्शियम, जिसको आप जिप्सम बोलते हो, CaSO4.2H2O, तो वी हैव कैल्शियम, एक कैल्शियम कार्बोनेट था वो कार्बोनेट और था, लेकिन जो जिप्सम है वो सल्फेट और है, तो gypsum is sulphate ore which is CaSO4.2H2O। तो दिस इज कैल्शियम जिप्सम के रूप में CaSO4.2H2O, ठीक है। Magnesium Epsom, Epsom salt, Epsom salt है, ठीक है, और एप्सम सॉल्ट MgSO4.7H2 होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, लिख लो, हालांकि आता कम है लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट है। तो magnesium is Epsom salt, Epsom salt which is MgSO4, sulphate का रूप है, डॉट सेवन एच टू ओ, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो MgSO4.7H2O। बेरियम और लेड दोनों इंपॉर्टेंट है सल्फेट के फॉर्म में, एक होता है बैरिएट्स BSO4 और एक होता है एंगलसाइट PbSO4, ठीक है। लेड का हालांकि एक और था, लेड का गैलीना भी था PbS, वो सल्फाइड और था, लेकिन PbSO4 is anglesite जो सल्फेट और है, ठीक है। तो पहले हमारे पास लेड है, एक तो बेरियम है, तो बेरियम का और को बोलेंगे barytes, B A R Y T E S, जिसका फॉर्मूला होगा BaSO4। और एक और हमारे पास कौन सा था, लेड, तो लेड का क्या होगा, anglesite, A N G L E S I T E. ये इंपॉर्टेंट वाले सब मैंने लिखवा दिए, और लेड का होगा PbSO4। क्लियर हो गया? तो ये सारे ओर्स हमने देख लिए कैटेगरी वाइज, और जितने इंपॉर्टेंट है वो मैंने यहां साइड में लिखे हुए हैं, ठीक है। क्वेश्चन जो आएगा आपको 100% आएगा, और जो मैंने इंपॉर्टेंट लिखे उन्हीं में से पूछेंगे। आपसे पूछेंगे बॉक्साइट ओर किसका ओर है या किस नेचर का ओर है, ऑक्साइड है, सल्फेट है, कार्बोनेट है, ये बताना है। फॉर्मूला पूछ लेंगे कि बताओ आप, अ, सिनाबार का फॉर्मूला क्या है, या आपसे पूछ लेंगे बताओ मर्क्यूरी का सल्फाइड ओर कौन सा है, ठीक है। तो आपको बोलना है सिनाबार एचजीएस, इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे घूम फिर कर, तो आपको कुल मिलाकर पूरा टेबल समझना और याद रखना जरूरी है, ठीक है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि यहां पर हमने पूरा डिटेल डिस्कशन किया हुआ है, तो जल्दी से यहां पर पूरी तरीके से चलेंगे। यहां पर भी देखेंगे भाई पूरे तरीके से, क्योंकि यहां पर भी हम लोगों ने बात करी हुई है, ठीक है। चले, तो ये था हमारा बच्चों पार्ट 1 Metallurgy का, जहां पर हमने Metallurgy क्या होती है उसको समझा, क्या ये इंजीनियरिंग है, क्या ये ब्रांच है Chemistry की, साइंस की, क्या इसमें होता है Metallurgy में, हमने वो समझा। दूसरी चीज हमने ये समझी कि भाई इसमें मिनरल और ओर में डिफरेंस क्या होता है, एंड सम इंपॉर्टेंट ओर्स का भी डिस्कशन किया जिसमें से 110% क्वेश्चन बनना है, तो सम इंपॉर्टेंट ओर्स को भी हमने समझा। ये हुआ था Metallurgy का पार्ट 1।
अब इसके बाद हम देखेंगे पार्ट टू, जो कि अगला Video होगा, जिसमें हम लोग बात करेंगे कि जो ओर होता है उसकी सफाई कैसे करें, क्योंकि ओर तो जमीन के नीचे दफन था कई सालों से, जहां टेम्परेचर प्रेशर बहुत ज्यादा था, जहां बहुत ज्यादा गंदगी भी थी, वो गंदगी भी ओर के साथ लग गई होगी और उसको इंप्योर कर चुकी होगी। तो ओर के साथ कोई भी प्रोसेस करने से पहले उसको साफ करना पड़ेगा, उसको प्यूरिफाई करना पड़ेगा, जिस प्रोसेस को हम कहते हैं कंसंट्रेशन ऑफ ओर। तो जो सेकंड पार्ट होगा इस Video का बच्चों, वो होगा कंसंट्रेशन ऑफ ओर के दम पे, ठीक है। तो आज का Video इतना ही। अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें भाई, तुम्हारे लाइक और शेयर से मोटिवेशन बहुत मिलता है। अगर कोई डाउट है या कोई चीज तुम्हें फीडबैक देना है तो कमेंट का सहारा जरूर लें, क्योंकि भाई कमेंट काउंट ऑन अस कि हम लोग जरूर पढ़ते हैं। कभी ऐसा नहीं होता कि हम कमेंट को ओवरलुक कर जाए। हाँ ये बात है कि हम रिप्लाई शायद ना करें वहां पर, लेकिन आपको Video में आकर वो कमेंट को हम जरूर कैटर करेंगे। जिसने भी कमेंट किया होगा उसका नाम आईडी लेकर हम लोग उसको जरूर कैटर करेंगे। अगर Video को फीडबैक देना है तो प्लीज कमेंट में जाए, कुछ अच्छा लिखना है तो वो भी लिख दो यार। मैं अच्छा, मैं तारीफ सुनने के लिए मैं भी बहुत ऑब्सेस्ड रहता हूँ, तो ऐसा नहीं कि तुम्हारी तारीफें मैं सुनना नहीं चाहता भाई। बाकी टीचर होते होंगे बोलते होंगे तारीफ मुंह पे मत करो और बुराई पीछे मत करो, दोनों काम उल्टे करो। मैं तो कहता हूँ सब कुछ मुंह पे ही करो, तारीफ और बुराई जो हो मुंह पे करो, ठीक है। तो सुधार का मौका मिलेगा और मोटिवेट होने का भी मौका मिलेगा। तो जितना हो सके Video शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं, जितने भी तुम्हारे व्हाट्सएप ग्रुप है, स्कूल के, कोचिंग के, कॉलोनी के, सोसाइटी के, भैया के, दीदी के, मम्मी की किटी पार्टी के, पापा के ऑफिस के, सब पे जाकर Video शेयर कर दो, ठीक है। इस चैनल का लिंक भी जितना हो सके शेयर करें, लोगों को बोले चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि क्वालिटी एजुकेशन देने वाला एकमात्र सब फ्री एजुकेशन देने वाला चैनल है, जहां पर आपको बहुत सारे लेक्चर्स मिल रहे हैं और आगे भी हर लेवल तक, चाहे कॉम्पिटिटिव लेवल हो, चाहे आपका Board लेवल हो, चाहे आपका स्कूल लेवल हो, आपको वीडियोस लगातार मिलते रहेंगे। So stay tuned, stay connected. Thank you so much students, thank you very much.